छोड़ दो, मत दो पेपर, मत दो ना। किसने बोला है? किसने बोला है? क्या हो जाएगा? मई में दोबारा होंगे, मई में दोबारा होंगे, सही में, मजाक नहीं कर रहा मैं। नहीं नहीं, इस पे भी तो लड़ सकते हो कि भाई मई में होंगे कि जून में होंगे, जुलाई में होंगे। हाँ हाँ, रैंक भी तो ला सकते हो ना इस बार पेपर छोड़ के आप अगली बार रैंक भी तो ला सकते हो। अच्छा, आपका दोस्त नहीं दे रहा है, अच्छा अच्छा, आप उसका साथ देना चाहते हो, क्या चाहते हो? भाइयों और बहनों, ध्यान से मेरी बात को सुनो, पेपर तो देने हैं। आपके घर में भगवान ना करे कोई बहुत बुरी घटना घट जाए, तब आप अपने आप को रोक लीजिएगा, लेकिन डर के मारे अपने आप को आप रोक रहे हैं नहीं। मैं ऐसे स्टूडेंट्स को जानता हूँ, सुन के आपको अजीब लगेगा, मैंने अपने यूट्यूब चैनल पर उनकी वीडियो भी अपलोड करी थी। घर में उनके फादर साहब की डेड बॉडी थी and she went for her exam and she cleared it. बस मैं इतना ही बोल सकता हूँ, मैं इसको और क्या डिटेल में ले जाऊँ। अब कई लोगों को ये बड़ा अजीब लग सकता है, लेकिन मेरे मेरी नज़रों में इस बात की बहुत इज्जत है, बहुत इज्जत है। जब हम अपने नेशनल हीरोज़ को देखते हैं, विराट कोहली साहब को देखते हैं, सचिन तेंदुलकर साहब को देखते हैं, तो हम क्या सीखते हैं उनसे? एमएसडी को देखते हैं, हम क्या सीखते हैं? कितने सेक्रीफाइसेस। पेपर तो देना है साहब, पेपर ज़रूर देना है। जब तक डॉक्टर आपको ना बोल दे कि आप जाने लायक नहीं है एग्जाम के लिए, तब तक आप कोशिश करिए कि पेपर ज़रूर देना। और टेंशन लेके नहीं, स्ट्रेस लेके नहीं, फुल मोटिवेशन के साथ, जितना प्रिपेयर कर पाओगे उसके साथ। पेपर छोड़ा यानी कि आपने अपनी आदत बिगाड़ी। मैंने ऐसी गलती करी थी और मैं आज तक उस बात को रिग्रेट करता हूँ, आज तक मैं उस बात को रिग्रेट करता हूँ। मैं चाहूँगा कि आप लोग ऐसी गलती बिल्कुल ना करें। दोस्तों के कहने पे, you know, शायद हो सकता है शायद टीचर्स के कहने पे, किसी के भी कहने पे पेपर नहीं छोड़ने सर, राइट। आप जितनी पढ़ाई कर पा रहे हैं आप करिए, आप जितनी मोटिवेशन से आगे बढ़ पा रहे हैं आप बढ़िए, पेपर नहीं छूटेंगे किसी भी हाल में। इस बात को दिमाग में डाल लीजिए। क्यों? हैबिट हैबिट बन जाएगी आपकी, आप हैबिचुअल हो जाएंगे, अगली बार कर लूँगा, देख लेंगे, हो जाएगा। अगर आपका ये attempt ड्यू है, आपने एग्जामिनेशन फॉर्म भरा है, आप जाएंगे, आप पेपर दे के आएंगे। इस बात को अपने दिमाग में डाल लीजिए। ओके, कैसे पढ़ना है इसमें मैं बहुत सारी गाइडेंस वीडियोस बना रहा हूँ, आप वो देखिए, कुछ मोटिवेशन आपको ज़रूर मिलेगी, लेकिन याद रखिएगा मेरी दी हुई मोटिवेशन टेम्परेरी होने वाली है। अल्टीमेटली आपको अंदर से मोटिवेशन आनी चाहिए कि भैया मैंने पढ़ाई करनी है, मैंने पास होना है। Internal motivation is really important. मैंने Neeraj Arora रिफ्लेक्शन पे एक वीडियो भी डाला था, इवन एक ट्वीट भी किया था इस बात को लेके कि आपको आप ही अपने आप को मोटिवेट कर सकते हैं। हम टीचर सिर्फ आपके आपको आके एक टेम्परेरी बूस्ट दे सकते हैं, जैसे शायद ये वीडियो देखने के बाद आपको मिले, या शायद और बाकी टीचर्स के जब आप वीडियो देखते होंगे आपको मिलता होगा। लेकिन अल्टीमेटली आपको ये करना पड़ेगा। Everybody wants to go to heaven, nobody wants to die. तो प्लीज़ प्लीज़ इस बात को आपने समझना है कि पेपर ना देने का ख्याल आना ही नहीं चाहिए। कोई बात नहीं, क्या होगा अगर आपके दो पेपर की भी तैयारी अच्छी हुई है तो क्या हो जाएगा, ज़्यादा से ज़्यादा बाकी दो में आप फेल हो जाएंगे। लेकिन आप एक समझ लीजिए कि आपका मॉक टेस्ट हो जाएगा, ये समझ लीजिए बाकी दो आप चारों पेपर में बैठेंगे, क्या पता किसी एक आधे में एग्जामिनेशन आ जाए, राइट। इरैशनल डिसीजन, सर अगली बार रैंक लेके आऊँगा, कोई बात नहीं, आप पेपर तो दीजिए, इस बार पास हो गए बहुत बढ़िया, नहीं हुए तो अगली बार आपको रैंक ले आइएगा आप, ओके। इन सब बेसिस पे भाई पेपर नहीं छोड़े जाते किसी भी हाल में, ओके। बताइए मुझे कमेंट बॉक्स में, कमिटमेंट करके जाइए, पेपर ज़रूर दूंगा, डरूंगा नहीं। और डर किस बात का मैं बताता हूँ सर, पढ़ाई नहीं हो रही तो क्या करें सर इसमें, जो आपको हम बता सकते हैं, और मैं नहीं सारे टीचर्स कोशिश कर रहे हैं यार, सारे टीचर्स, मैं अकेला नहीं, आज की डेट में हर टीचर ये कोशिश कर रहा है कि बच्चों का मनोबल बढ़ा रहे, बच्चे मोटिवेटेड रहें, बच्चे पेपर दें। लेकिन आप लोगों ने इसको एक एक्सक्यूज़ बना लिया है कि पढ़ाई नहीं हो रही। क्यों नहीं हो रही? डर लग रहा है। क्यों डर लग रहा है? अरे डर लग रहा है, भगाओ उस डर को। वैसे बड़ी बड़ी बातें, हम किसी से डरते नहीं, ये हो जाए वो हो जाए, अभी ट्विटर पर लड़ाइयाँ छिड़ जाएं, तुम लोग तलवार लेने के निकल, निकल पड़ते हो ट्विटर पे। यहाँ तुम्हें डर लग रहा है यार। डर का जो इलाज है वो सिर्फ है एक्शन। लीजिए एक्शन। क्या एक्शन? पढ़ाई वाला एक्शन। देखिए डर कैसे भागेगा। जब भी कोई नई चीज़ आती है ना तो सबको उससे डर लगता है, लेकिन जो उसको पढ़ लेता है, जो उसके डिटेल में चला जाता है, वो कहता है क्या बच्चों वाली चीज़ है, फिर उसे समराइज करके इतना छोटू सा बना के फेंक देता है। आई होप बात बिल्कुल समझ आ रही है। और फिर बोल दूं यार, देखो जो बच्चे पढ़ रहे हैं बैठ के वो पढ़ रहे हैं, मैं सिर्फ उनसे कम्युनिकेट करने की कोशिश कर रहा हूँ जो जीवन में थोड़ा हताश हैं, जो जीवन से थोड़ा सा परेशान है अपनी पढ़ाई को लेके, राइट। प्लीज़ अब समय वेस्ट मत कीजिए, बहुत बहुत समय जो है वो कम बचा है आपके पास, बहुत समय जा चुका है, लेकिन जितना भी समय बचा है अगर आप उसको अच्छे से यूटिलाइज़ कर लें तो आप एक्चुअली में जो है अच्छे नंबर स्कोर कर सकते हैं, believe me. Okay, so please don't give up, please don't defer, just give your best and I I believe in you यार। मैं बिलीव करता हूँ तुम्हारे अंदर यार, आपके पेरेंट्स आपके अंदर बिलीव करते हैं, आप क्यों नहीं कर रहे हो? मैं उस बच्चे से ज़्यादा, मैं, मैं उस बच्चे को ज़्यादा अप्रिशिएट करूंगा जो लड़ेगा जाके। मैं उस बच्चे को ज़्यादा मोटिवेटेड, ज़्यादा उसको मोटिवेट करना चाहूँगा, ज़्यादा मैं उसके साथ खड़ा होऊंगा जो बच्चा एक्चुअली में जाके एग्जाम में भाई कोशिश तो करके आ रहा है।
Okay, I hope message is loud and clear. आपके कोई भी सवाल या सुझाव हो इस वीडियो से रिलेटेड आप कमेंट बॉक्स में मुझे बता सकते हैं। अगर आपके कोई फ्रेंड्स हो जो ऐसी बातें कर रहे हैं एग्जाम छोड़ने की, उनके साथ ये वीडियो शेयर कीजिएगा। उम्मीद करता हूँ उनकी लाइफ में कुछ वैल्यू हम लोग अगर ऐड कर पाएँ और उनको किसी तरह से हम लोग मना पाएँ कि पेपर नहीं छोड़ना है तो बहुत अच्छा होगा, राइट। एटलीस्ट आपको लेवल पता चल जाएगा ना क्या क्वेश्चन पूछने वाले हैं वो लोग आपसे। कोई आपके पास आर्ग्यूमेंट नहीं है पेपर छोड़ने का, कोई भी, एक्सेप्ट एक्सक्यूजेज, आपके पास और कुछ नहीं है। ओके, चलिए जी, with this note guys, thank you very much, stay connected, stay ahead, जय हिंद। और हाँ मित्रों, सीखते रहें क्योंकि सीखना शुरू तो जीतना शुरू। All the best, God bless you. खूब मेहनत करो, खूब आगे बढ़ो।